तो दोस्तों आप सभी ने बेसन के लड़ू तो बहुत खाए होंगे और बनाए भी होंगे कभी ऐसा हुआ है कि आपके बेसन के लड़ू खाने की इक्षा हो रही हो घर में बेसन नहीं हो तो आज मैं आप सुभी के सामने घर में अगर बेसन नहीं हो और बेसन के लड़ू कैसे बनाए ये आज मैं आपको बताऊंगी और अलग तरीके से बना के दिखाऊंगी बेसन के लड़ू आपने बहुत तरीके से खाये होंगे लेकिन इस तरीके से नहीं खाये होंगे नया तरीका लेके आई हूँ आज मैं बेशन के लड़ू बनाने का और ऐसा तरीकल आई हूँ जिससे ये जल्दी भी बनके रडी हो जाएंगे और टेस्ट में बिल्कुल बजार जैसे ही लगेंगे और बहुत ही बढ़िया लगेंगे तो चलिए बना लेते हैं उससे पहले अगर आप सुभी ने मेरा चनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब् तो ये चनेगी डाल ले लिए हैं मैंने एक कटोरी अब हमें क्या करना है इसको हम ग्राइंडर में डालके चनेगी डाल को ग्राइंड करेंगे जैसे जितना हमारा बेसन होता है उतना बारिक हमें इसको ग्राइंड नहीं करना है थोड़ा दरदरा रखना है इसको हमें तो इसमें मैंने कडाई रख ली है कडाई में हम डालेंगे घी तो यहां पे मैंने अभी घी डाल दिया है घी डालने के बाद अब इसमें मैं बेसन डालूंगी अपने जो चने की डाल डाल के मैंने इसको पीसा हुआ था और इसको बढ़िया तरीके से भूल लेंगे तो मैं आप को दुबारा बतातू हमें इसको बिलकुल fine grind नहीं करना है बेसन को थोड़ा दरदरा रखना है इससे क्या होगा पहली टिप है बेसन के लड़ू में दरदरा पन रहेगा न तो बहुत ही tasty लगेंगे अब इसमें मैंने आधी कटोड़ी डाल दी है सूजी सूजी जरूर डालि इससे हमारे बेसन के लड़ू बहुत ही बढ़िया लगते हैं और इनको दोनों को अच्छी तरीके से हम चलाते रहेंगे तो यहां पर हमें यह बात याद रखनी है हमें इसकी flame medium to low रखनी है जिससे यह अच्छी तरीके से भुनेगा और इसको हम चलाते रहेंगे तो चलात बेसन नहीं लिया था मैंने इसको ददरा रखा था इससे हमारे बेसन के लड़ू जब अंदर से करकरारे से बनेंगे खाएंगे आप दानेदार से बहुत ही टेस्टी लगेंगे तो यह देखिए आपको दिखरा होगा यह दानेदार से हमारे बेसन के लड़ू का यह जो ब तो यहां पर मैंने इसको अच्छी तरीके से ठंडा क Lord कर लिया है अब इसे दाल jáई हूं शककर यहां पर मैंने पिसी शकक Cola है घर पे ही पिस ली ति मैंहारा बेजन था आधा किलो में 250 ग्राम शक कर आराम से लग जाएगी और इसको अच्छी तरीके से हम लिक्स कर लेंगे त बढ़िया तरीके से तो यहाँ पर दोस्तों बेशन के लड़ू तो सभी को पसंद होते हैं चाए बच्चे हो चाए बड़े हो तो उसको कैसे बनाना है आज मैंने आप सभी के सामने बताया है बेशन के लड़ू क्या होता है बिलकुली बारिक बेशन के बनते हैं तो वो इतना मज़ा नहीं आता है और इसको हम हाथों से बांध लेंगे यहाँ पर मैंने बेशन को दददरा पीसा है इससे जो हम जब खाएंगे तो ददरा पन आएगा हमारे मुह में यह लड़ू को तो बहुत ही टेस्टी लगेगा एक बार मेरे तरीके से आप यह बेशन के लड़ू जरूर बनाएगा तो यह हमारा एक लड़ू बनके रेडी हो गया है तो यह देखिए यह दूसरा लड़ू भी बनके रेडी हो गया है तो बाकी के भी हम इसी तरीके से बना के रेड़ी कर लेते हैं अपने बेशन के सारे लड़ू तो ये देखिए हमारे सारे बेसन के लड़ू बनके रेडी हो गए हैं बहुत ही बढ़िया बने हैं दोस्तों और बहुत ही जटपट बनके रेडी हुए हैं आप भी अपने घर पे ऐसे ही ट्राइ जरू कीजिएगा ये देखिए हमारा लड़ू कित्ता बड़िया बनके रेडी हुआ है तो यहां पे मैंने बेशन थोड़ा दरदरा पीस के बनाया है आज बेशन के लड़ू तो आप भी ऐसे ही ट्राइ कीजिएगा बहुत ही टेस्टी लगते हैं और आप इनको एक कंटेनर में भरके स्टूर करके भी रख सकते हैं आपको कुछ खाना खाना के बाद मीठे खाने की इक्षा होती है कई लोगों के घर में ऐसा होता है तो आप इसको ऐसे स्टूर करके रख सकते हैं तो धन्यवाद दोस्तों फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई